Hello friends and welcome to chess lecture of Santosh Memorial Chess Academy. आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि कैसे एक हाथी और राजा मिलकर एक अकेले राजा को Checkmate कर सकते हैं। इस Checkmate का अप्रोच भी आपका वज़ीर Checkmate की तरह ही कुछ होगा, बिकॉज इसमें भी हमारी कोशिश रहेगी कि सिर्फ एक चेक दें, that would be a checkmate. बस इसमें अंतर सिर्फ इतना होने वाला है कि इसमें आपको अपने राजा की ज़रूरत पड़ेगी Checkmate करने के लिए, क्योंकि क्वीन अपने आप में सक्षम हुआ करता था Opponent के King को ड्राइव करने में, बट यहाँ आपको हाथी के साथ साथ राजा को भी खिलाना होगा and you have to make sure कि वो हमेशा दोनों एक परफेक्ट कोऑर्डिनेशन के साथ में उसे Corner में ड्राइव करें। आइए बहुत ही सिंपल तरीके से इसे समझना शुरू करते हैं। सबसे पहले out of these four corners हम Corner decide करेंगे कि हम उसे किस Corner पर लेके जाकर Checkmate करना चाहते हैं। We decided H eight square. तो ऑब्वियसली मुझे सबसे पहले बड़े बॉक्स पे बंद करना होगा by playing rook D one. आप नोटिस करेंगे डी file मैंने पूरी तरीके से ब्लॉक कर लिया है, तो मेरा कोशिश रहेगा कि मैं उसे एच एट स्क्वायर की तरफ में ड्राइव करूं। He plays king E four. Queen के केस में आप ध्यान रखिए, अगर आप यहाँ पर होते तो आप क्यू डी टू चलते, बिकॉज एल शेप्ड की मूव है और अपने आप अब राजा पीछे जाना शुरू करेगा because he can not come king E three. But यहाँ अगर आप रुक डी टू चलेंगे तो देखिए King ई थ्री आ रहा है और आपको अब अपने रुक को लेकर भागना होगा। That's why we need our king. We will play king B two, king E three, king C two. अब मेरा King और रुक एक दूसरे से सपोर्टेड है। Let's say he played king E two. यहाँ पर आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, जब कभी भी Opponent राजा आपके हाथी को अटैक करने आए, आप अपने राजा की मूव खेलेंगे just to support your rook. तो in this case I have only move king C one. He played king E three, rook D two. Rook D two से देखिए मैंने उसका एक rank और ले लिया है, King ई फोर। दूसरा पॉइंट आपको ध्यान रखना है कि आपको दोनों राजाओं के बीच में दो file या दो rank की दूरी नहीं होनी चाहिए। इन दिस केस आप देखिए दो rank की दूरी है and you can cover it by playing king C two. King E three, आप नोटिस करेंगे फिर से वो आपको मारने आया है आपके हाथी को। We will just play king move, जिसमें इंश्योर कर रहे हैं हमारा हाथी सपोर्टेड है। तो ऐसे केस में आप King डी वन भी चल सकते हैं, King सी थ्री भी चल सकते हैं, बट King सी वन नहीं, बिकॉज आप नोटिस करेंगे हमने King सी वन से ही ऊपर आए हैं। So king C three, king E four, again rook D three, king E five, rook D four, king F five. दो file की दूरी हो गई यहाँ पर, कुछ इस वजह से हमें अपने राजा की ज़रूरत पड़ेगी। King D three. I think अब तक आप समझ पा रहे होंगे कि मैंने कैसे अपने King और रुक के मूव्स को decide किया है। He played king E five, मेरा रुक अटैक में है, so I will play my king, king E three, king F five, rook E four, king F six. अब हमें क्या खेलना चाहिए?
Obviously king F four, क्योंकि King एफ फोर से आप नोटिस करेंगे, देखिए आपने इस दो rank की जो दूरी थी उसे कम किया। King G six, rook E six चलने की तो बहुत इच्छा है, but I can give only one check, that would be a checkmate, so that's why I will play rook E five. King F six मुझे मारने आया है तो मैं अपने राजा को चलूँगा by playing king E four, king G six. अब आप समझ पा रहे होंगे मैं बार बार King की मूव इसलिए चल रहा हूँ ताकि मुझे इस तरीके के एल शेप स्ट्रक्चर मिले और मैं अब रुक एफ फाइव जैसे मूव चल के उसे Corner पर लेके ड्राइव कर सकूँ। King G seven, king E five, क्योंकि अब दो rank की दूरी आ गई थी। King G six once again, king E six, king G seven, rook F six, king G eight, rook F seven, king H eight, king F six, king G eight, king G six, king H eight, rook F eight hash. तो आई थिंक आपको बहुत ही सिंपल तरीके से समझ में आया होगा कि ये Checkmate कैसे परफॉर्म करते हैं। जस्ट टू समराइज, आप पहले Corner decide करेंगे, बड़े बॉक्स में बंद करेंगे, अपने राजा को साथ में लेके आएंगे, उसके बाद इंश्योर करेंगे जब कभी भी आपके रुक को अटैक पड़े आप अपने राजा की जस्ट एक टाइम पास करने वाली मूव खेलेंगे और धीरे धीरे करके हम उसे Corner पर लेके जाएंगे। इस बीच में इंश्योर ये करेंगे कि अगर दो file या दो rank की दूरी बनती है, इमीडिएटली आप अपने राजा से उसे कवर करेंगे। आप नोटिस करेंगे बहुत ही सिंपल तरीके से without any possibility of stalemate आप ये Checkmate करने के लिए सक्षम थे। सो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। Please feel free to share, let me know in the comment box कि आपका क्या सोचना था, और लाइक करना इस वीडियो को ना भूलें। Thank you guys and have a nice day.